नवस्कार नवस्कार मेरे युवासाथियों को वल्यूद स्किल्डे की आप सभी नवजवानों को बहुत बहुत शुक्प कामना है आज का इस दिन आपकी स्किल्ड को आपके कौशल को समर्पीत है 21 सदी के युवाओं की आज के मिलियनियल्स की अगर सबसे बड़ी कोई ताकत है तो उनकी स्कील है उनकी स्कील एक्वाइर करने की शमता है साथियों कोरोना के इस संकट ने वर्क कल्चर के साथ ही नेचर आप जॉब को भी बदल करके रख दिया है और बदलती हुई नित्य नूतन टेक्नोलोजी ने भी उस पर प्रभाव पैदा किया है नए वर्क कल्चर और नए नेचर आप जॉब को देखते हुए हमारे युवा नई नई स्किल्स को तेजी से अपना रहे हैं वैसे साथियों कई लोग मुझसे पूछते हैं कि आज के दौर में बिजनेश और बाजार इतनी तेजी से बदलते हैं कि समझी नहीं आता रिलेवेंट कैसे रह जाए कोरोना के इस समय में तो यह सवाल और भी एहम हो गया है साथियों मैं इसका एक ही जवाब देता हूं रिलेवेंट रहने का मंत्र है स्किल, रिस्किल और अप्स्किल स्किल का अर्थ है आप कोई नया हुनर सिखें जैसे कि आपने लकड़ी के एक टुकड़े से कुर्सी बनाना सिखा तो आपका हुनर हुआ आपने लकड़ी के उस टुकड़े की कीमत भी बढ़ा दी वैल्यवेडिशन किया लेकिन यह कीमत बनी रहे इसके लिए नई डिजाइन नई स्टाइल याने रोज कुछ नया जोड़ना पड़ता है उसके लिए नया सीखते रहना पड़ता है और कुछ नया सीखते रहने का मतलबी है रिस्किल और हमारी जो स्कील है उसका और विस्तार करना जैसे छोटे मोटे फरनीचर बनाते बनाते आप और भी चीज़े सीखते जाए पूरा का पूरा आफिस डिजाइन करने लग गए तो वो हो गया अप्स्किल स्कील रिस्किल और अफ्सकिल का यह मंत्र जानना समझना और उसका पालन करना हम सभी के जीवन में बहुत महत्वपूर है वैसे जब मैं स्कील की बात करता हूं तो मुझे अपने बहुत पुराने जानने वाले हमेशा याद आते हैं मेरा सीधा परिचे तो नहीं था लेकिन हमारे जानने वाले सर्जन बताते रहते थे वो उनके किसी परिचीत के विशे में बताते थे कि वो ज्यादा पढ़े लिखे तो नहीं थे लेकिन उनकी हैंड राइटिंग बहुत अच्छी थी समय के साथ उन्होंने अपने हैंड राइटिंग में और भी नए स्टाइल जोड दिये यानि खुद को रिस्किल किया उनकी ये स्किल देखकर लोग खुद उनके पास पहुंचने लगे लोग उनसे कहते थे कि हमारे यहां स्पेशल ओकेजन है तो इंविटेशन कार्ड पर नाम वगरे लिखने का काम आप कीजिए बात में उन्होंने खुद को रिस्किल किया अप्सकेल किया उन्होंने कई और लेंग्विजीज में लिखना शुरू किया और इस तरह से एक पकार से वह उनका कारोबार बन गया ब एक माध्यम बन गया ब्रेंट्स कील इस सम्वविझ विट गिफ गीप तो ऑशर्फ विछ बिट गर्ष्बीर्स चील इस पिर्णामेंच इस तरहता झाएब भी इस्ट्यूने अग्टेश्वने इस स्कैलित इस तरहता से रिषूब इस्ट्टर्स केलीट्णी अट्य इस य Skill is self-reliance. It is not only make one employable, but also self-employable. Skill की यह ताकट जो है, इंसान को कहां से कहां पहुचा सकती है. साथियों, एक सफल व्यक्ति की यह बहुत बड़ी निशानी होती है, कि वो अपनी skill बढ़ाने का कोई भी मोका जाने न दे, इतना ही नहीं मोका ढूनता रहे. Skill के प्रती अगर आपमें आकर्षन नहीं है, कुछ नया सिसने की ललक नहीं है, तो जीवन ठहर जाता है. एक रुकावट से महसूस होती है, एक प्रकार से वो व्यक्ति अपने व्यक्तित्व को, अपनी परस्नालिट्री को ही बोज बना जिता है, और खुद के लिए नहीं, अपने स्वजनों के लिए भी बोज बन जाता है, वहीं skill के प्रती आकर्षन जीने की ताकत देता है, जीने का उत्साह देता है, skill जिर्फ, रोजी, रोटी और पैसे कमाने का जरिया नहीं है, जिन्दगी में उमंग चाहिए, उत्साह चाहिए, जीने की जीद चाहिए, तो skill हमारे driving force बनती है, हमारे लिए नई प्रेणा लेकर आती है, उर्जा का काम करती है, और उम्र कोई भी हो, चाहिए युवा वस्ता हो, या बुजूर्ग, अगर आप नई-नई skill सिख रहे हैं, तो जीवन के प्रती उत्साह कभी कम नहीं होगा, साथियों, skill की क्या ताकत होती है, इस से जुड़ा हर किसे का कुछन को जनूब होगा, मुझे भी आज जब आप से बात कर रहा हूँ, तो एक पुरानी घटना याद आती है, और ये तब की बात है, जब मैं युवा आवस्ता में, ट्राइवल बेल्ट में एक वोलिंटर के रुप में काम करता था, और कुछ समस्ताओं के साथ मिलकर के मैं उनसे काम कर लेता था, तो एक बार एक समस्ता के साथ उनके लोगों के साथ कहीं बाहर जाना था, तो उनकी जीप में हम सब जाने वाले थे, लेकिन वो जीप सुभे जब निकलना था, उसी समय चली नहीं, अब वो जंगलों में भटकते भटकते वो जीप भी ऐसी थी, हम सब लोग लगे काफी कुछ कोशिश की, धके मारे सब किया, लेकिन गाड़ी चली नहीं, आखिर कर साथ, आट बच गए तो फिर किसी एक मिकेनिक को बुला लिया, उसने आकर के कुछ इदर उदर किया और दो मिनिट में तो ठिक कर दिया, फिर उसको पूछा के तने बैसे तो बले 20 रुपिया, उस जमाने में 20 रुपे की किमेत भहुत होती थी, लेकिन हमारे एक साथी ने कह रहा है, ने यार, दो मिनिट का काम और तुम 20 रुपे मांग रहे, उसका जवाब मुझे आज भी प्रेड़ा देता है, मेरे मन पर प्रभाव करता है, उस अनपर्ड मेकेनिक ने कहा, साथ, ये दो मिनिट का 20 रुपे नहीं ले रहा हूँ, 20 साथ से काम करते करते मैंने जो स्कील मेरे में आई है, जो अनुभव जुटाया है, ये 20 रुपे उसका है, मैं समझता हूँ, ये ही होती है स्कील की ताकत, स्कील आपके काम का ही नहीं, आपके भी प्रतिभाव को प्रभाव को प्रेलग बना देता है, और साथियों, यहाँ एक और चीज समझने बहुत जरूरी है, कुछ लोग नौलेज और स्कील को ले करके हमेशां कन्फूज में रहते हैं या कन्फूज पादा करते हैं, यह छोटा सा उधार देता हूँ, आप बुक्स में पढ़ सकते हैं, यूटूब पर वीडियो देख सकते हैं कि साइकल कैसे चलाई जाती है, साइकल पर कैसे बैठना है, साइकल कैसी होती है, कौन सा पूर्जा क्या काम करता है, कहां हैंडल पकड़ना है, कहां ब्रेक लगना, सब उसमें आपको वीडियो में भी देखेगा, ये सब नौलेज है, आपको नौलेज है, इसलिए आप साइकल चला जाएंगे, हिसा गरंटी नहीं है, लेकिन वास्ताओं में, एक्चुल में जब साइकल चलाना होता है, तो स्कील की जरुरत पड़ती है, आप कोई खुद को दिरे-दिरे आजाता है, और फिर आप अपनी मस्ती में भी साइकल चलाते हैं, चलते रहते कोई तकलिब नहीं होती है, जैसे जैसे आपने इस कला को सीख लिया, टैलेंट में आ गई, स्कील आ गई, आपको कभी दिमाग खपाना भी नहीं पड़ता है, और इस फर्क को समझना साशन से लेकर के समाज के हरस्तार पर बहुत जरूरी होता है, आज भारत में नौलेज और स्कील दोनों में जो अंतर है, उसे समझते हुए ही काम हो रहा है, आज से पांच साल पहले, आज के ही दिन, स्कील इंडिया मिशन इसी सोच के साथ शुरू किया गया था, इसका मकस्द यही था, कि यूद को नौलेज के साथ ही स्कील भी मिले, कौशल भी मिले, इसके लिए देश भर में सेंकडो, प्रधान मंत्री कौशल विकास केंदर खोले गए, आईडियाईज के संख्या बढ़ाई गई, उनमें लाखों नई सीट जोड़ी गई, इस दोरान पाँच करोड से जादा लोगों को स्कील डेवलोप्मेंट किया जा चुका है, और यह अभ्यान निरंतर जारी है, साथियों तेजी से बदलती हुई आज की दुनिया में, अनेक सेक्टरों में, लाखों स्कील लोगों की जरुद है, विशेशकर स्वास्त सेवाओं में तो बहुत बड़ी सम्भावणाएं बन रही है, यही समझते हुए, अब कौशल विकास मंत्राले ने, दुनिया भर में बन रहे, इन आउसरों की मैपिंग शुरू की है, कोशिग यही है, कि भारत के युवा को, अन्य देशों की जरूरतों के बारे में, उसके समझ में भी, सही और सटिक जानकारी मिल सके, किस देश में, हेल्ट सर्विस में नए द्वार खुल रहे हैं, किस देश में, कौन से सर्विस सेक्टर में क्या डिमांड बन रही हैं, इसमें जुड़ी जानकारी अब तेजी से भारत के युवाओं को मिल सकेगी, अब जैसे मर्चन नेवी का उदान ले, तो भारत समय पूरी धुनिया को, सेलर्स की बहुत जरूरत है, हमारी तो साड़े साथ हजार किलोमेटर से लंबी कोश्ट लाइन है, बड़ी संख्या में हमारा यूथ समुद्रव और तर्टिय परिश्थितियों से परिचीत है, अगर इस शेत्र में स्कील को बढ़ाने पर काम किया जाए, तो दुनिया भर को हम लाखों एक्सपर्ट सेलर्स दे सकते हैं, और अपने देश की कोश्टल एकॉनोमी को भी मजबूत कर सकते हैं, मैपिंग की वज़े से अब इस तरह की जानकारिया देने का काम और आसान हो जाएगा, इसके अलावा, चार प्याद दिन पहले, देश में स्रमिकों की स्किल मैपिंग का एक पॉर्टल भी शुरू किया गया है, ये पॉर्टल स्किल्ड लोगों को स्किल्ड स्रमिकों की मैपिंग करने में अहब भूमिका निभाएगा, इसे employees एक click में ही skilled manpower तक पहुँच पाएंगे खास कर जो स्रमीग हाल फिल हाल में शहरों से अपने गाओं में गए हैं उन्हें इसे बहुत मदद मिल पाएगी आपने